गुड मॉर्निंग स्टुडेंट्स, वालकम टू अम्डियन एजुकेशन टूड़े एंड गोईंग टू टीच यू मैट्स यह स्टुडेंट्स तो हमारा फर्स्ट चेप्टर है फोर डिजिट नंबर तो इसमें हमारी फर्स्ट अक्सेसाइज है write the numbers names of the following तो यह दिये हुए है इनके हमने number name लिखने है यह कितना है 372 तो हम इसको लिखेंगे THRW3 HUNDRED100 SEVENTY70 TWO2 372 फिर है 865 EIGST8 HUNDRED100 SIXTY660 FIVE5 अगर हमें number name अच्छे से याद है तो हम इनको कर सकते हैं अगर हमें number name ही नहीं याद है तो हम इनको नहीं कर सकते हैं तो इसके लिए सबसे पहले हमें number name learn करने होंगे आगे write the expanded form for each of the following तो इनकी हमने expanded form बनाने expanded form कैसे बनाते हैं इनको हमने अलग-अलग करके लिखना होता है जैसे ये इकठा दिया हुआ sword form में इसको अलग-अलग करके लिखेंगे तो सबसे पहले 100 place के बनाएंगे ये कितना है 600 तो इसको हम 600 write कर देंगे फिर कितना है 7 ये 10th place पे है तो 70 हो गई यानि जैसे इनकी place value निकालते तो यहाँ पर place value ही बतानी होती है expanded form में तो यहाँ पर कितनी हो गई 600 प्लस 70 प्लस 4 ये है 253 तो यहाँ पर हम इसकी place value 2 क्यों आ जाएगी 200 5 क्या जाएगी 50 और प्लस 3 तो आगे हैसी वाला which of the two numbers of greater इन दोनों में से हमने greater बताना है तो इसके लिए हम क्या करेंगे इनका comparison करेंगे कि कौनशा greater और कौनशा समोग तो सबसे पहले हम क्या देखेंगे 100 प्लेस यहाँ पर 6 है यहाँ पर 2 है हमने पता है 6 bigger होता है तो हम 6